इस वीडियो के स्पॉन्सर है FamiSafe, जिसकी मदद से आप अपने आप को और अपने फैमिली मेंबर्स को सोशल मीडिया पे रख सकते हो प्रोटेक्टेड। ये एप्लीकेशन जो है एंड्रॉइड आईओएस दोनों के ऊपर अवेलेबल है। इसके अंदर आपको बहुत सारे फीचर्स देखने मिलते हैं, जैसे ऐप लॉकर। ऐप लॉकर की मदद से आप चूज कर सकते हो कि कौन से एप्लीकेशंस को आपको फैमिली के डिवाइसेस पे ब्लॉक करना है, क्या एज ग्रुप के मुताबिक ब्लॉक करना है या सारे एप्लीकेशन को ब्लॉक करना है। इसी के साथ दोस्तों आपको screen time का भी ऑप्शन देखने मिलता है, जिसमें आप पूरे डिवाइस को ब्लॉक कर सकते हो या screen time लिमिट भी सेट कर सकते हो। FamiSafe एप्लीकेशन को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हो और अपने गूगल प्ले स्टोर या आईओएस के ऐप स्टोर से जाके भी डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से FamiSafe को डाउनलोड करने पे आपको मिलता है तीन दिन का free trial, तो चेकआउट जरूर कीजिए। हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। iPhone 11 वर्सेस सैमसंग के S20 FE का आज हम लोग करने वाले एक speed test, multitasking performance test, RAM management, सारी चीज़ें चेकआउट करेंगे कि कौन सा जो है ज़्यादा फास्ट है। यहाँ पे दोनों का जो प्राइस है बहुत ज़्यादा सिमिलर है। iPhone 11 आपको 50,000 और samsung S20 FE जो है 45 का मिल रहा है इस वक्त। वीडियो को बनाने के वक्त जो भी लेटेस्ट प्राइस है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे, डायरेक्टली लिंक पे जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। iPhone 11 के अंदर आपको A13 Bionic और फोर जी बी का रैम मिलता है। सैमसंग के अंदर आपको मिलता है exynos 990 और एट जी बी का रैम। अगर दोनों ही डिवाइसेस के बेंचमार्क की तरफ देखेंगे दोस्तों, तो यहाँ पे गीक बेंच के जो स्कोर है वो सिंगल कोर में ऑलमोस्ट डबल है iPhone 11 में S20 FE के मुकाबले, और मल्टी कोर स्कोर जो है वो बहुत ज़्यादा सिमिलर है। लेकिन एक्चुअल जब हम स्पीड टेस्ट करेंगे तब हमको पता चलेगा क्या ये चीज़ जो है 19-20 के फ़र्क के अंदर हमको सामने निकल के आती है या फिर यहाँ पे गेम जो है वो उल्टा हो जाता है। और सैमसंग जो है वो कम स्पेसिफिकेशंस के साथ भी, जबकि रैम यहाँ पे डबल है, लेकिन जो कोर परफॉर्मेंस है, रॉ पावर है प्रोसेसर का, वो डेफिनेटली आपको आईफोन में ज़्यादा देखने मिलेगा। तो चलिए दोस्तों इस स्पीड टेस्ट की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग करेंगे फेस अनलॉकिंग चेक, क्योंकि दोनों के अंदर वो चीज़ है, लेकिन आईफोन में फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं है और सैमसंग का फिंगरप्रिंट स्कैनर मुझे पसंद नहीं है। तो फेस अनलॉकिंग देखते हैं किसमें पहले जो है क्विकली अनलॉक होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे हमेशा आपको जो है आईफोन ही ज़्यादा फास्ट नज़र आएगा और ज़्यादा एक्यूरेट नज़र आएगा फेस अनलॉकिंग के अंदर, जहाँ पे सैमसंग जो है काफ़ी स्लो और स्लगिश लगता है मुझे फेस अनलॉक में। और रात के अंधेरे में भी अगर आप करना चाहते हैं आईफोन को अनलॉक तो ये जो है बड़े ही आसानी से हो जाता है। तो यहाँ पे मुझे जो है इतना मज़ा नहीं आया सैमसंग के फेस अनलॉक के ऊपर, और वो सिर्फ Camera के ऊपर चलता है, जबकि आईफोन में ट्रू डेप्थ Camera सिस्टम है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ स्पीड टेस्ट की शुरुआत करने से पहले सेटिंग में जाके कि यहाँ पे दोनों ही डिवाइसेस जो है सेम वाईफाई के ऊपर कनेक्टेड है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वाईफाई जो है दोनों में एक्जैक्टली सेम है और बैकग्राउंड में सारे एप्लीकेशन हम लोग जो है किल कर देंगे। इसके बाद हमारे स्पीड टेस्ट की शुरुआत करेंगे। सबसे पहले ओपन करेंगे डायलर 3 2 1 गो। इसके बाद हम लोग ओपन करेंगे दोस्तों मैसेजेस, और यहाँ पे दोनों के अंदर आप देखेंगे कि आपको आईफोन जो है ज़्यादा रिस्पॉन्सिव नज़र आ रहा है। मुझे तो नज़र आया, लेकिन 19-20 का फ़र्क है, इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है। Let's open calculator. Calculator जो है दोनों में एग्जैक्ट सेम टाइम है। क्लॉक खोल लेते हैं, क्लॉक भी जो है एग्जैक्ट सेम टाइम है। सेटिंग ओपन कर लेते हैं। सेटिंग जो है मैं थोड़ा आगे पीछे कर दिया तो इसको एक बार किल कर लेते हैं हम लोग। सेटिंग को फिर से ओपन कर लेंगे। 3 2 1 गो। सेटिंग जो है एग्जैक्टली सेम टाइम पे ओपन हो गई। कैलेंडर ओपन करते हैं, कैलेंडर भी सेम टाइम पे ओपन हो गए। फोटोज़ ओपन कर लेते हैं, फोटोज़ भी सेम टाइम है। Camera को ओपन करने के लिए हाथ में ले लेता हूँ दोनों फ़ोन्स को, तो यहाँ पे 3 2 1 गो। और यहाँ पे आईफोन का जो Camera है वो पहले हमारा ओपन हो गया है। Let's open Gmail application. तो यहाँ पे जीमेल देखते हो तो आपको पहले S20 FE पे ओपन होता हुआ नजर आ रहा है। प्ले स्टोर, ऐप स्टोर ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पे प्ले स्टोर भी पहले ओपन हो गया ऐप स्टोर के मुकाबले। फाइल्स एप्लीकेशन ओपन करते हैं तो यहाँ पे जो है ऑलमोस्ट सेम टाइम है, मुझे स्लाइटली सैमसंग फास्ट लगा। लेट्स ओपन Amazon. और थर्ड पार्टी एप्लीकेशन मैंने जनरली देखा है कि एंड्रॉइड जो है वो आईफोन से बेटर परफॉर्म करेंगे। तो Amazon, फ्लिपकार्ट जितने भी है उसमें सैमसंग जो है बेटर परफॉर्म करना चाहिए। Three two one go. Flipkart में देखते हैं तो फ्लिपकार्ट भी देख सकते हैं आप कि सैमसंग में जो है पहले ओपन हो गया है। Facebook ओपन करते हैं, Facebook देखते हैं पहले किस में ओपन होता है तो यहाँ पे जो है ऑलमोस्ट सेम टाइम पे ही दोनों में ओपन हुआ है। Instagram देख लेते हैं, Instagram भी ऑलमोस्ट सेम टाइम है, लेकिन स्लाइटली सैमसंग फास्ट था और बाद में जो है आईफोन ने कैचअप किया। इसके बाद देखते हैं हम लोग दोस्तों Twitter। Twitter आप यहाँ पे देखेंगे तो अगेन मुझे सैमसंग में जो है स्लाइटली फास्ट नज़र आया। इसको भी यहाँ पे जो है इस तरीके से हम छोड़ देते हैं और छोड़ के जो है बाहर हम निकल जाते हैं। इसके बाद हम लोग ओपन करेंगे दोस्तों यूट्यूब। तो यूट्यूब देखते हैं पहले किसमें ओपन होता है। मुझे सैमसंग से ही उम्मीद है, यहाँ पे सैमसंग में ही सबसे पहले यूट्यूब ओपन हुआ है। Let's open WhatsApp business. WhatsApp business भी सैमसंग में पहले ओपन हुआ है। इसके बाद ओपन करते हैं हम लोग एक गेम जो कि है सबवे सर्फर्स। तो देखते हैं गेम पहले किसमें ओपन होता है। जनरली आईफोन में ही होता था, लेकिन सैमसंग का परफॉर्मेंस भी मुझे बहुत अच्छा लगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सैमसंग में ही पहले ओपन हो गया है। तो इस गेम को इस तरीके से खेलता हुआ हम लोग छोड़ के बाहर निकल जाएंगे और बाद में देखेंगे क्या ये मेमोरी में रहता है या नहीं। यहाँ पे हम ओपन कर रहे हैं कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल। आपको लगा होगा कि आईफोन में मैंने पहले क्लिक किया, लेकिन ऐसा नहीं है। सैमसंग का जो रिस्पॉन्सिवनेस है आपको हमेशा इस टाइप का जो है स्लगिश लगेगा। वन प्लस भी ले लेंगे तो आईफोन के सामने इस टाइप का स्लगिश लगेगा। और यहाँ पे जो विनर है इसका, इस गेम ओपन करने का, वो आईफोन है, लेकिन बहुत ही उन्नीस बीस का डिफरेंस है। पहले जो है ऐसा नहीं हुआ करता था, लेकिन सैमसंग ने बहुत ज़्यादा इंप्रूव किया है। अभी हम ओपन करेंगे दोस्तों एक वेब ब्राउज़र जो कि सैमसंग का अपना है और यहाँ पे एप्पल का अपना है जो कि है सफारी। इसमें हम लोग एक वेबसाइट ओपन कर लेते हैं, कोई भी वेबसाइट ओपन कर लेंगे। जैसे एक वेबसाइट है जी एस एम अरीना, तो ये चीज़ जो है हम लोग ओपन करके देखते हैं। दोनों के अंदर पहले किस में ओपन होता है, थ्री टू वन गो। और यहाँ पे देखते हैं पहले किस में ओपन हुआ, तो दोनों में जो है बहुत ही सिमिलर परफॉर्मेंस है, एक साथ ही ओपन हो गया है। इसके बाद ये लिंक पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे जो है अगेन आप देखेंगे कि बहुत ही सिमिलर परफॉर्मेंस है, इसके अंदर कोई उन्नीस बीस का भी फ़र्क मुझे नहीं लगा है। इसके बाद क्या करते हैं दोस्तों, हम लोग जो है किने मास्टर या काइन मास्टर जो भी इसको बोलिए आप, ये ओपन कर लेते हैं। इसके अंदर हम जो है एक वीडियो रेंडर करके देखेंगे फुल एच डी वाला, और दोनों के अंदर मैंने एग्जैक्ट सेम वीडियो रखा हुआ है। तो देखते हैं किसमें पहले ये वीडियो रेंडर होता है। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं दोस्तों, दोनों के अंदर जो है हम लोग एग्जैक्ट सेम टाइम पे ही इस वीडियो को रेंडर करेंगे। यहाँ पे जो बिट रेट है सैमसंग के अंदर वो मैंने रखा हुआ है तकरीबन 16 एम बी पी एस, और यहाँ पे आईफोन के अंदर भी हम लोग इसको मैक्सिमम कर देते हैं जो कि है 16 एम बी पी एस। अभी इसके साथ दोस्तों हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे दोनों ही फ़ोन के ऊपर, और एक और फ़ोन जो है हम लोग इसके अंदर लेके आते हैं जो कि एक स्टॉप वॉच का काम करेगा, जो कि है मेरा आईफोन 12। तो यहाँ पे दोनों फ़ोन को हम कर देते हैं एक दूसरे के साथ नज़दीक, और इसी के साथ दोस्तों हम लोग एक्सपोर्ट पे टैप करते हैं थ्री टू वन गो। और यहाँ पे जो है दोनों के अंदर एक्सपोर्टिंग सेम टाइम पे शुरू हो गई। यहाँ पे हम लोग क्लॉक भी जो है स्टार्ट कर देते हैं अपना स्टॉप वॉच, और ये जो वीडियो का पार्ट है मैं करूँगा फास्ट फॉरवर्ड।
तो यहाँ पे गाइस जैसे आपने देखा, ये चीज़ जो है मुझे बहुत ज़्यादा शॉकिंग लगी। ये टेस्ट मैंने सेकंड टाइम किया, आप बिलीव नहीं करोगे, मैंने लोकेशन चेंज करके वाईफाई चेंज करके भी देखा, लेकिन मुझे ये चीज़ बहुत ज़्यादा शॉकिंग लगी कि यहाँ पे काइन मास्टर इस्तेमाल करने के टाइम पे एग्जैक्ट सेम साइज़ का फुटेज, एग्जैक्ट सेम रेजोल्यूशन का फुटेज जो है iPhone 11 के मुकाबले सैमसंग के S20 FE के ऊपर पहले रेंडर हो गया, पूरी वीडियो तैयार हो गई और एग्जैक्ट सेम ड्यूरेशन का फुटेज है। ऐसा नहीं और बहुत ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पे आ रहा है, उन्नीस बीस का डिफरेंस नहीं बोल सकते आप इसको, ये सिग्निफिकेंट डिफरेंस है, 33 सेकंड्स का फ़र्क है यहाँ पे। और ये चीज़ जो है इसके किलर परफॉर्मेंस को बताती है एटलीस्ट काइन मास्टर के अंदर। हो सकता है कि लुमा फ्यूजन के अंदर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे जो है डिफरेंस अलग हो सकता था, कुछ और हो सकता था, लेकिन एंड्रॉइड के लिए लुमा फ्यूजन अवेलेबल नहीं है। तो ये टेस्ट सिर्फ और सिर्फ आईफोन टू आईफोन ही मैं कंपेयर करके आपको बता सकता हूँ। मैं तो लुमा फ्यूजन ही इस्तेमाल करता हूँ अगर आईफोन पे या फिर मुझे आईपैड पे इस्तेमाल करना है, लेकिन यहाँ पे काइन मास्टर जो है वो मुझे सैमसंग के ऊपर ही बेटर लगा। और यहाँ पे डेफिनेटली इसके अंदर परफॉर्मेंस के अंदर बहुत ज़्यादा सैमसंग ने वर्क किया है, जिसकी वजह से ये चीज़ पॉसिबल हुई है। ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा शॉकिंग लगी। एनीवेज दोस्तों, अभी हम लोग करेंगे एक रैम मैनेजमेंट टेस्ट और देखते हैं क्या एप्पल का चार जी बी का रैम सैमसंग के आठ जी बी के रैम को टक्कर दे सकता है कि नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जिस ऑर्डर के अंदर हमने एप्लीकेशंस ओपन किए थे उसी ऑर्डर के अंदर सारे एप्लीकेशंस मौजूद है। तो यहाँ पे शुरुआत करते हैं डायलर के साथ। डायलर मेमोरी में है, यहाँ पे वेब ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं, ये भी मेमोरी के अंदर है। यहाँ पे हम लोग जो है मैसेजेस ओपन करते हैं, ये भी मेमोरी में है दोनों के अंदर। इसके बाद आता है कैलकुलेटर, इसके बाद आता है क्लॉक, उसके बाद हमने ओपन किया था सेटिंग्स, सेटिंग के बाद हमने ओपन किया था कैलेंडर, कैलेंडर के बाद हम ओपन करते हैं फ़ोटोज़, फ़ोटोज़ के बाद हमने ओपन किया था जीमेल, जीमेल के बाद हमने ओपन किया था ऐप स्टोर, प्ले स्टोर। दोनों सब कुछ जो है मेमोरी में यहाँ पे चल रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे फिर हम लोग ओपन करते हैं Amazon, जो कि अगेन मेमोरी के अंदर है। फ्लिपकार्ट भी ओपन करते हैं, Facebook यहाँ पे एप्पल जो है फीड को रिफ़्रेश करता है, ये भी यहाँ पे जो है मेमोरी में है। हम लोग यहाँ पे Instagram देखते हैं, दोनों के अंदर मेमोरी में है। Instagram हमेशा एप्पल के अंदर अपनी फीड रिफ्रेश करता है, इस तरीके का हमेशा होता है। वहाँ पे एप्लीकेशन रीलोड नहीं होता, जितने बार आप उसको बंद करके क्लोज करके ओपन करेंगे वो वहाँ पे अपनी फीड रिफ़्रेश करते रहता है। यहाँ पे सबवे सर्फर्स बाकी है और इसी के साथ दोस्तों हमारा जो कॉल ऑफ ड्यूटी है, कॉल ऑफ ड्यूटी भी हम ओपन कर लेते हैं। कॉल ऑफ ड्यूटी भी दोनों के अंदर जो है मेमोरी में है और यहाँ पे रीलोड हो गया। पिछली बार मैंने स्पीड टेस्ट किया था तो रीलोड नहीं हुआ था। तो यहाँ पे एप्पल डेफिनेटली अपने चार जी बी के रैम के साथ सैमसंग के आठ जी बी के रैम के मुकाबले जो है कमज़ोर साबित हुआ एक मामले के अंदर, लेकिन यहाँ पे except for that everything else is in memory. दोस्तों speed and multitasking performance test का जो क्लियर विनर है it is none other than Samsung का Galaxy S20 FE। मुझे नहीं लगा था कि सैमसंग जो है इतना अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएगा आईफोन के कंपैरिजन में, लेकिन डेफिनेटली iPhone 11 इससे महंगा होने के बावजूद और इससे ज़्यादा पावरफुल होने के बावजूद भी speed test as well as multitasking में सैमसंग जो है, सैमसंग का S20 FE better साबित हुआ है। जो जीता वो जीता, जो हारा वो हारा, जो सच है आपके सामने है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.